कि नमस्कार दोस्तों बहुत स्वागत आप सभी का मैं उस तुशान से न जब से चीन से पैसा लेकर भारत में एजेंडे उने वाले पत्रकारिता करने के आरोप लग रहे हैं कुछ पत्रकारों पर कुछ मीडिया साइट्स पर और जान चल रही है इन आरोपों की तब से इस देश में वहीं महौल फिर से बनाया जा रहा है कि भाई डर का महौल है और नरेंदर मोदी जो है जो सवाल उनसे जो पत्रक इसने क्यों मारे, UAPA की धाराएं क्यों लगाई गई है, इसको लेकर क्या जानकारी बाहर आ रही है, वो असल जानकारी आप तक पहुंचना जरूरी है, साथ ही मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताऊंगा, कि किस तरह से इस देश में एक एको सिस्टम काम करता है, आपको आज वो भी समझ में आना चाहिए, सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि जब इस पूरे मामले में कारवाई शुरू हुई, अगर आप देखेंगे, तो न्यूज क्लिक का ओफिस सील किया गया, और जो फाउंडर है, प्रबीर पुरकायस्थ और एक HR हेड को अरेस् इस ताज के लिए, और सब को फिर छोड़ दिया गया, हाँ, उनका लैपटॉप, मॉबाइल वगएरा वगएरा कहा जारा कुछ लोगों का लिया गया है, और उनकी फॉरें सिख जाच की जारी ही कि उसमें क्या मिलता है, लेकि इतने गंबीर आरोप लग रहे हैं कि चीन से पैसा लेकर देश के खिलाफ पत्रकारिता की गई, और ये लोग चाते हैं कि उसमें जांच भी ना, और ये आरोप सिर्देश में नहीं लगे, बलकि न्यू यूउक टाइम्स तक ने लगाए कि कैसे, नेवल राइस सिंगम नाम का एक बड़ा बिजनेसमेन, चीन का पत्रकार हो, सपोर्ट करो, जांच की इसमें क्या दिक्कत है, तुमको किसी ने शूली पे तो नहीं टांग दिया, लेकिन इन लोगों ने कारवाई जब शुरू हुई, तो उसके बाद हंगामा शुरू किया, और वही पूरा एको सिस्टम एक्टिव हो गया, रवीश कुम अबीर आरोब लग रहे है, ये वो लोग हैं, आप ध्यान रखीगा, ये वो लोग है, ये पूरा एको सिस्टम कह रहा हूं, किसी एक का नहीं कह रहा हूं, ये वो लोग हैं जब एक पत्रकार, जिनके बारे में आप सब जानते हैं, कि वो बड़े मुखर तरीके से अपनी कई मामलों में कहते हैं उनको लेकर जब कारवाई हुई महराश्र के अंदर और वहां पर पुराना केस उठा कर जो है पुलिस पहुंच गई घर पर अरनव गोस्वामी के घर पर तब यह लोग तो उठर रहे तब इन लोगों को दिक्कत नहीं लग रहे थी कि पत्रकार के घर पुलिस कैसे पहुंच गई और सब को दिक रहा था कि कैसे अरनुद गोस्वामी ने सवाल पूच लिए इसलिए करवाई सब के सामने था लेकिन तो है इन में बॉस लेकिन यही एकता देश के लिए न दिखाते तो खेर वो शुरू हो गया कि चुप कराने का खेल शुरू पत्रकारों के घर पुलीस और जब अमन चोपडा के घर पुलीस भेजी गई थी तब इनलों को नहीं दिख रहा था दूसरे पत्रकारों के घर जब तब भी इन लोगों को दिक्कत और नेरेटिव वाई सेट किया जा रहा है कि भाईया देखिए पत्रकारों को दबाया जा रहा है एक भाई साब है अभिसार शर्मा इन्होंने इनको भी ले गए थे पूस्ताज के लिए तो यह भाई साब लोटे और लिखे कि आप्टर डे तो नहीं दरने की बात है तो पिर करो काम इतना च्छाती का लफी ट्रकों अगर डरने की बात नहीं की बात नहीं है और यह विल कीप कोश्चनिंग पीपल इन पावर और पर्टिकुलर्ली दोस वार अफ्रेड ऑफ सिंपल कोश्चेंस नॉट बैकिंग डाउन एट एड़ मतलब यह भाई ने भी दिखाने का प्रियास किया कि हम जो है वो सवाल पूछ रहे हैं इसलिए जो है हम पर यह कारवाई कि मैं आपको छोटा सा क्लिप दिखाता हूं अभिसार शर्म इस आदमी का नॉलेज का लेवल आपको समझ में आ जाएगा आप माथा पिट लेंगे और उसके बाद खुद सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि कोई और नहीं इस देश में तो इस आदमी के सवाल से जो है सरकारें डरने लगेंगी जरा इस आदमी का लेवल देखिए जिसको धान और गेहूं का फर्क नहीं पता जरा यह पुराना वीडियो देखिए इनका जहां निगाह डाले वहाँ पर यह धान के खेथ हैं दूर दूर तक आप देख सकते हैं धान के खेथ हैं धान के खेथ यानि गेहूं यानि रोटी यानि की भूग का समाधान और मेरे पीछे आप जहां निगाह डाले वहाँ पर यह धान के खेथ हैं दूर दूर तक आप द अब आप बताए जिस आदमी को धान और गेहूं का फरक नहीं पता है कियरा है मेरे पीछे धान के खेट धान मतलब गेहूं गेहूं मतलब रोटी अब फिर आगे ये भी बताता है कि धान के खेट में पानी ज्यादा पड़ता है तो उसमें मच्छर हो जाते हैं इसलिए इंसेफिलाइटिस हो जाता है इसको यहीं नहीं पता कि धान के खित में कितना पानी पड़ता है गेहूं में कितना पड़ता है रोटी गेहूं से बनती है कि धान से बनती है इसको भाई को यहीं नहीं पता कि धान और गेहूं में फरक क्या है यह लोग एंकर नहीं भाई यह लोग एक्टर है मुझ बना बन और चले हैं तीन किशी कानून पर पब्लिक को ग्यान दे कि सरकार क्या कर ठेर एक भाई साब है जरा उनके बारे में भी आपको दिखाता हूँ इनको जैसे पुस्चिनिंग से ही सदमा लग दिया दिमाग ये भाई साब को सुनिए एक बार और पुछे ना मोधी जी भगवान का अवतार है और पुछे ना स्वार मोधी जी महान है और पुछे ना स्वार दिमाग को प्यूजे ऊड़ गया कुछ सवार पूचे गए तो बाई के मोधी जी महान है मोधी जी भगवान का अवतार है और इन लोगों के आप देखिए एक आदमी का दो धान और गेहूं बताई दिया दूसरा दमी चौथा आदमी पांचवा आदमी जितने लोग इन ल 40 करोड़ लोगों में सर्वे कराईएगा तो पब्लीक इनको जानती नहीं है कि लोग है कौन तुमको जानते नहीं तुमसे क्या डरेगी सरकार भाई और एकाद जिनको जानते हूं का ग्यान का लेवल धान और गेहूं में फसकर जो है वो सामने प्रकट हो जाता है तो यह कि यह को अच्छा डरा रहे हैं डरा रहे हैं डरा रहे हम से सरकार डर गई है च안ओ असे तो टर आहीं रही रहे हूं तो नोडर अजितने दिन गुजरात में रहे सब चुनाव जीतेक्व फिर चाहुदा जीते फिर 19 जीते डर का महौल है देश में सुरक्षा नहीं है हम से सरकार डर गई डर गई इतना चिला है पूल सा चुनाव हार गया भाई तुम्हारे चिलाने से यह लोग ट्विटर में ही खुश हो जाते हैं कि मेरे ट्विटर पर यह हो गया या यूट्यू यह इन लोगों का हाल है और इनकी मैं आपको इनका डबल स्टेंडर भी दिखाता हूं यह लोग जो बोलने की आजादी की बात करते हैं यह लोग जब जंतर मंतर पर कुछ कारेकरम कर रहे थे तो वहां सुदर्शन टीवी का पत्रकार भी पहुँच लिए भाई उसकी क्लब में बी और पोस्टर लेकर चीने से पाइसा क्यों लिया कि अपना पत्रेश किरा का है कैई पत्रेश करें कि प्लिस से मिलकर लोग भी कर जो गड़बर मिले उस पे करवाई किजिए वो पत्रकार हो वो पुलिस वाला हो वो जज हो वो आम आदमी हो वो बिजनेसमेन हो इससे क्या फरक पड़ता है अगर कोई देश के खिलाफ है जिस पे अगर इतने गंबीर आरोप लग जाएं उन सबसे सवाल जवाब तो होना चाहिए लेकिन वही नरिंदर मोदी हमसे डर गए नरिंदर मोदी अरे डर गए चलो जा अब आप जबाद दो कुछ लोग तो यह भी कह रहे हैं चुकि अब मेरे पास वह है नहीं तो मैं क्या दिखाओ और मुझे पता भी कि नहीं कि सही है कि नहीं लेकिन चर्चा कर रिस्पॉंस भी बता देता हूं न्यूज क्लिक ने कहा है कि अपने जवाब ने दिया है पुलिस अपना काम कर रही है कोट में सारी चीज़ें चलेंगी लेकिन अब जो इंडियन एक्सप्रेस ने खबर चापी आपको वह भी पढ़नी चाहिए पुलिस F.I.R. ड्रॉज ऑन E.D. क्लेम्स लिंक्स न्यूस क्लिक टू नवलखा माउस्ट केस यह जो गौतम नवलखा आपको याद होगा कि एलगार केस में जो आदमी हाउस अरेस्ट में उसके इस पूरे मामले का कनेक्शन जोड़ा जा रहा है और पुलिस जोड़ा रही In its remand application, Indian Express report, in its remand application, the special cell stated there were secret inputs that foreign funds in crores have been infused illegally in India by Indian and foreign entities inimical to India in pursuance of conspiracy with the intention to disrupt sovereignty and territorial integrity of India to cause disaffection against India and to threaten the unity, integrity, security of it. यानि जो remand के लिए application पुलिस ने दी है, उसमें पुलिस ये कह रही है कि उसको special secret input मिला है कि भारत को भारत की अखंडता को तार-तार करने के लिए करोडों रुपे विदेश से आए. लेकिन कहानी सिर्फ इतनी नहीं है, इसके आगे की लाइन भी आपको पढ़नी चाहिए ये लाइन सुनिये, जो second पैरा में, since April 2018, such fraudulent funds in crores of rupees have been received by MSPPK Newsclick Studio Private Limited through illegal means during a short span of 5 years. यानि पुलिस कह रही है कि करोडों रुपे इस Newsclick के पास आए हैं, सिर्फ 5 साल के हैं. अब आखरी पैरा सुनिये, it stated that an analysis of 4.27 lakh emails showed that the accused were in direct touch with each other. यानि गौतम, नवलखा और Newsclick वाले, ये लोग आपस में touch में थे, और बाकी जो लोग भी हैं, अब किसी का नाम तो लिखा नहीं है, कौन है नहीं है या भी पता नहीं. लेकिन सवा 4 लाख emails को खंगाला है पुलिस में. And were discussing, सुनिये ये लोग क्या, पुलिस का आरोख क्या है. And discussing how to create a new map of India without Kashmir. And to show Arunachal Pradesh as disputed area. And to this end, they had received more than rupees 115 करोड in the guise of foreign funds. यानि पुलिस अपने remand application में, Indian Express की report के मताबिक, ये दावा कर रही है. पढ़िये आखरी की line ने, कि सवा 4 लाख के करीब emails को खंगाला है पुलिस, ED ने. और उसके बाद, पुलिस ये कह रही है, कि करोडों रुपे, अब क्या email मिला है, नहीं मिला, ये तो सामने आएगा. कुछ email तो मैंने आपको पार्ट शाला में दिखाए थे, जिसमें अरुनाचल को जो है, किस तरह से चाइना का पार्ट दिखा दिया जाए, विबादित जमीन को, ये भी उसमें conversation चल रहा है. लेकिन और क्या email मिले हैं, ये तो अभी पुलिस सामने रखेगी, तब पता चले. ये जो अरुनाचल प्रदेश एस दिस्प्यूट एरिया. यानि जो अरुनाचल प्रदेश भारत का अखंड हिस्सा है, कैसे उसको विबादित दिखा दिया जाए, और कश्मीर को कैसे भारत के मैप से अलग करके दिखा दिखा दिया. और इसी लिए मुझे लगता है कि ये जो जानकार ये तो शुरुवाती जानकारिया है अभी और खंगाला जाएगा लैपटॉप, मोबाइल, क्या कम्मिनिकेशन हुआ है, क्या नहीं हुआ है, वो सारी चीजें और उसके बाद clarity मिलेगी कि क्या ये लोग वाकई देश की अख काइंग बाग कवर कर रहे थे, हो सकता है पुलिस को, ED को, ये email के जरीए कुछ connection मिला हो, कि कैसे इन चीजों को हवा देनी है, कैसे मोहल बनाना है, और इसी लिए पहले तो इन लोगों से ये ही पूछ लिया गया है, कि आप वहाँ थे या नहीं थे, उसके बाद उस connection को establish कर में के लिए क्या मिलता है, नहीं मिलता, ये ढूना जाएगा, जिसके खिलाफ नहीं मिलेगा, वो आराम से अपना काम करता रहे, जिसके खिलाफ मिलेगा, उसको भाई, अगर आप देश के खिलाफ जाओगे, अगर आप कहोगे कि कश्मीर भारत क्या हिस्सा नहीं है, अगर भी थोड़ी गंभीरता दिखानी चाहिए उन्हें इस बात को समझना चाहिए हो सकता है देखिए अगर टॉप लेवल पर कोई चीज हो रही हो तो कोई जरूरी नहीं कि हर पत्रकार को पता जो लोग यह कह रहे हैं कि कई जगा मैंने देखा कि लोग चला रहे हैं अभिसार श इसका मतलब यह नहीं है कि हर चीज हर किसी को पता ही होगी यह आपको बेनेफिट ऑफ डाउट तो शुरू में ही सब को देना कि सब को सब कुछ पता हो और सब कुछ उनके कहने पर हो रहा हो यह आभी आप 100 परसंट नहीं लेकिन जब जांच होगी तो क्लियर हो जाएगा क कि इसको पता था किसको नहीं पता था क्या सबूत मिलते हैं नहीं मिलते हैं नहीं बिना यह थोड़ी फ्ली उखा लिया जाएगा अगर उठाना ही रहता तो पर बुलाया त olsika बकार जैयसे इसको प्रभीर पुरकायस्त को अरेस्ट कर लिते अगर अरेस्ट करना ही इनके फोन इमेल वगरा वगरा जो है वो सब खंगा ले जाएंगे करेक्शन मिलेगा तो ठीक नहीं मिलेगा तो वैलन गूर्ट आप अपना काम करते रही लेकिन ये कहना कि इतने गंबीर आरोप लगे लेकिन फिर भी मुझसे कुछ मत पूछो क्योंकि मैं पत्रकार यह तो यह अपना काम आप कीजिए देश की अखंडता का मामला है देश की सब्रबुता का मामला है वो काम कोने दीजे और जबरदस्ती नरंदर मोधी नरंदर मोधी का कवच मत करकेश मैं आपको पहले भी बताए उसलिए GOD NEED और इसलोग Vinceast बताए तो उसको गोधी मीडिया अग आपको लगता है कि इस पूरे मामले में जैसे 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 आगे बढ़ेगी और भी बड़े-बड़े नाम जो है वो फस सकते हैं क्या आपको क्या लगता है कि इसको लेकर आपके मन में डाउट है नहीं है आपकी इस पूरी खबर पर आए क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताईएगा चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए नमस्कार